हेलो दोस्तों, आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। The perfect study में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। CTET दिसंबर 2023 बेहद इंपॉर्टेंट है, इसलिए क्योंकि जो बिहार में वैकेंसी आने वाली है जूनियर के लिए सिक्स टू एट लगभग इकतीस हज़ार नौ सौ बयासी पोस्ट के आसपास, उसके लिए भी जो बच्चे जिनका CTET नहीं क्लियर है, अदर स्टेट से हैं और वो अपीयरिंग में फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, इस लिहाज से भी CTET आपका इंपॉर्टेंट हो जाता है। और मान लीजिए अभी आप एलिजिबल नहीं है बिहार का फॉर्म भरने के लिए, अभी आप फर्स्ट सेमेस्टर में एडमिशन लिए हैं या फिर आप थर्ड सेमेस्टर में गए हैं, तब भी आपको CTET दिसंबर तो देना ही देना है। तो बात करेंगे हम लोग कि आपको नोटिफिकेशन कब तक देखने को मिलेगा CTET दिसंबर का, और एग्जाम पैटर्न में कुछ बदलाव है या नहीं है, और जो आपको सेंटर में प्रॉब्लम देखने को मिलती थी, मान लीजिए आप गाजीपुर के हैं, मान लीजिए आप आजमगढ़ के हैं, बलिया के हैं और आपका सेंटर लखनऊ चला जाता था, दूर दूर आपका सेंटर बन जाता था, तो क्या अब की बार भी यहाँ सेंटर की प्रॉब्लम देखने को मिलेगी या नहीं, पूरी बात को हम लोग समझेंगे। सबसे पहले यदि हम लोग नोटिफिकेशन की बात कर लें तो आज आपका 2 नवंबर है, जो हम आपको बता रहे हैं इन्फॉर्मेशन, तो 2 नवंबर है और आज शाम तक नोटिफिकेशन आने की पूरी संभावना है। मान लीजिए किसी कारणवश आपकी सीबीएसई नोटिफिकेशन नहीं भी जारी करते हैं तो ये एक वीक के अंतर्गत, यानी ये मान के चल लीजिए लगभग आपका 8 या 9 या 10 के आसपास आपका उसके पहले पहले आपका नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा, यानी 8 या 9 नवंबर तक आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा, उससे पहले ही। अब बात करें यदि आपके एग्जाम पैटर्न की, तो जो CTET जुलाई 2023 में हुआ था सेम पैटर्न वो भी आपका रहने वाला है। तो इस पॉइंट को भी आप लोग अच्छे से ध्यान में रखिएगा, चाहे आप पेपर 1 की तैयारी कर रहे हैं या पेपर 2 की तैयारी कर रहे हैं, दोनों का भी जब पिछला पैटर्न था वही सेम रहने वाला है। 150 क्वेश्चन ही आपको देखने को मिलेंगे पेपर 1 पेपर 2 में, ठीक है। बाकी इसके सिलेबस में कभी जब क्लास स्टार्ट करेंगे तो डिटेल में हम लोग बात करने वाले हैं, चाहे पेपर 2 हो, ये भी आपको 150 नंबर का, और ये आपका अभी तक निगेटिव मार्किंग वगैरह नहीं है, तो अच्छे से आप लोग तैयारी कर लीजिए। अगर यहीं पे बात करें एग्जाम सेंटर की जो प्रॉब्लम आ रही थी, क्या अब की बार भी होने वाली है? बिल्कुल भी नहीं। क्यों? क्योंकि आपका एग्जाम कैसा हो गया, तो आप कहोगे सर हमारा एग्जाम जो हो गया है वो ऑफलाइन हो गया है। ये पॉइंट को समझिएगा। जब एग्जाम ऑफलाइन हो जाते हैं तो ये आपके जो निजी जो आपके डिस्ट्रिक्ट है वहां पे भी सेंटर बन जाते हैं। मान लीजिए आपके डिस्ट्रिक्ट में सेंटर ना भी बने तो अदर डिस्ट्रिक्ट में आसपास ही आपको सेंटर मिल जाता है। जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पर आप अभी गाजीपुर के हैं तो आपका जो सेंटर है वो आपको वाराणसी में मिल जाएगा, तो आपके आस ही पास आपका सेंटर मिल जाता है। और फॉर्म को जल्दी भरने का प्रयास करिएगा ताकि सीट फुल होने से पहले पहले आप भी अपनी एक सीट सुनिश्चित कर लें, एग्जाम सेंटर को अपना सुनिश्चित कर लें, ठीक है। तो एग्जाम सेंटर की प्रॉब्लम बहुत ज्यादा आपकी बात देखने को नहीं मिलने वाली, क्योंकि आपका एग्जाम जो है वो ऑफलाइन होने वाला है। क्योंकि ऑनलाइन होता है तो कंप्यूटर वगैरह की थोड़ी सी क्वांटिटी कम है, इसकी वजह से सेंटर आपका दूर दूर हो जाता है, लेकिन ऑफलाइन में ऐसी कोई बात नहीं है, ठीक है। चलिए उम्मीद करते हैं ये पूरी इन्फॉर्मेशन को आप लोग अच्छे से समझे होंगे। नोटिफिकेशन आपको ये मान के चलिए वीक एक वीक के अंतर्गत आप अंतर अंदर आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। एग्जाम पैटर्न जो पिछला पैटर्न था सेम वही रहने वाला है। पेपर वन डेढ़ सौ क्वेश्चन और पेपर टू डेढ़ सौ क्वेश्चन, नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे नहीं होने वाली है। एक क्वेश्चन के एक नंबर आपको मिलने वाले हैं और दोनों में जो सीडीपी है बिल्कुल तीस तीस नंबर सेम रहने वाली है। और हिंदी का भी जो पोर्शन है पंद्रह नंबर कॉन्टेंट, पंद्रह नंबर पैडागोजी और इसके बाद आपकी सेकेंड लैंग्वेज सेम है ये, ठीक है। बाकी सिलेबस के बारे में डिटेल में कभी बात करेंगे जब क्लास स्टार्ट करेंगे, ठीक है। उम्मीद करते हैं पूरी इन्फॉर्मेशन को आप लोग समझोगे। जो CTET की लगातार हम क्लास चलाएंगे उसके लिए आप जुड़ जाइए अच्छे से। एक एक पॉइंट को क्लास में हम लोग डिस्कस करते हैं, चाहे सीडीपी हो, चाहे कोई लैंग्वेज का पेपर हो या आपकी स्पेशल कोई सब्जेक्ट हो पेपर टू के, ठीक है। चलिए ख्याल रखिए, मिलते हैं हम लोग क्लास में। तब तक आप सभी भाई बहन को जय हिंद, जय भारत।